यूपी में 476 ब्लॉक प्रमुक सीटों पर आज मतदान कहां हुई प्रेम प्रसंग में युवक की जम कर पिटाई और दिल्ली समेत उत्तर भारत में हो सकती है बारिश राज्यों के एहम खबरों के लिए देखे टॉप 9 राजविशेश उतर प्रदेश के 476 चेतर पंचायतों में अध्यक्ष पत के लिए आज सुबह 11 से दो पहर तीन बजे तक मतदान होगा इसके बाद परिणाम खोशित किये चाएंगे कल नमांतन वापसी के आखरी दिन 346 चेतर पंचायत अध्यक्ष निर्विरोध निर्वाची थुए हिमाचल प्रदेश के पुर्व मुख्य मंतरी वीर भदर सिंग का आज दो पहर तीन बजे रामपूर में अंतिम संसकार किया जाएगा कल उनका पार्थिव शरीर अंतिम संसकार के लिए होली लौज में रखा गया था वीर भदर सिंग का आठ जुलाई को शमला के अस्पताल में निधन हो गया वे लंबी विमारी से जूज रहे थे जियोति रादित्य सिंधिया को एमपी के पूर मुख्य मंतरी कमलात ने बधाई दी है मोधी कैबिनेट में सिंधिया को जगा मिलने पर कमलात ने कहा कि ये बीजेपी और सिंधिया के बीच का मामला है वे हमेशा खुश रहे हालकि कमलात ने ये भी कहा कि सिंधिया को बीजेपी में सम्मान मिला लेकिन अब ये गाड़ी आगे कैसे चलती है ये देखा जाएगा उत्तरप्रदेश के मव में विजेपी उमिद्वार के रिष्टिदार को अग्याद बदमाशों ने गोली मार दी हमले में गोली लगने से घायल शक्स को प्राथमिक इलाज के बाद वाराणसी रफर कर दिया गया जहां उनकी हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है पुलिस ने केस दर्च कर मामले की जाच शुरू कर दी है यूपी के कानपूर देहात में प्रेम प्रसंके चलते लड़की के परिजनों ने ये वक को बांध कर जम कर पीटा यसे गंभीर हालत में अस्पताल में भरती कर आये गया ये वक की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पुलिस ने पेड़की शुकायत पर केस दर्च कर लिया है पंजाब के लुधियाना में घर के बाहर डौगी घुमा रही मैला की चेन तोड़कर बाइक सवार बदमाश मौके से फरार हो गए ये पूरी घटना एक CCTV कैमरे में कैद हो गई पुलिस ने मामले की जाच शुरू कर दी है और जल से जल्द आरोपियों की गिरफतारी की बात कह रही है उतर भारत में बारिश की संभावना है यूपी दिल्ली पंजाब और हरियाना के कुछ हिस्सों में आज से 12 जुलाई के दौरान बारिश हो सकती है मौसम वेभाग के मुताबेक इसके बाद देश के बाकी हिस्सों में भी मानसून के आगे बढ़ने का अनुमान है पुरी में श्रधालों के बिनरत यात्रा के उत्सव भगवान जगननात के नव योवन दर्शन के साथ शुरू हो गया इस दौरान अनासरा घर में 14 दिन रहने के बाद उनकी यूव आवस्था की पूजा की जाती है उत्सव के मद्दे नजर ओडिशा सरकार ने 11 जुलाई से पुरी शहर में कर्फियू लगाने का एहलान किया है